हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल education person पर। तो दोस्तों आज आपके सामने फिर हाजिर हो गए हैं crpf paramedical staff tradesman के रिटन एग्जाम के मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रीवियस ईयर के जीके के क्वेश्चन लेकर के। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जो आपको क्वेश्चन कराने वाले हैं ये आपके crpf paramedical staff tradesman के प्रीवियस ईयर के रिटन एग्जाम से सभी क्वेश्चन लिए गए हैं जो कि आपके जीके से रिलेटेड होने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो को लास्ट तक एक बार ज़रूर देखें। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी लोगों से मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल education person पर अभी नए आए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को subscribe करें, वीडियो को लाइक करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे कि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल सके। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो का अपना पहला क्वेश्चन, जो कि हमारा सामान्य ज्ञान मतलब जनरल अवेयरनेस से रहने वाला है। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, हिंद महासागर के डिएगो गार्सिया द्वीप में निम्नलिखित में से किस देश के सैन्य अड्डा है? क्या है दोस्तों ये? हिंद महासागर के डिएगो गार्सिया द्वीप गार्सिया द्वीप में किस देश का सैन्य अड्डा है? तो देखते हैं, option A France, option B रूस, ऑप्शन सी यूनाइटेड किंगडम या फिर ऑप्शन डी में संयुक्त राज्य अमेरिका। तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या होगा, जल्दी से टिक करके कमेंट में बताइए। दोस्तों इसका राइट आंसर जाता है आपका ऑप्शन डी के साथ में, ऑप्शन डी संयुक्त राज्य अमेरिका। हिंद महासागर के डिएगो गार्सिया द्वीप गार्सिया द्वीप में संयुक्त राष्ट्र अमेरिका का सैन्य अड्डा स्थित है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, नाटो का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो नाटो का मुख्यालय कहाँ पे है दोस्तों, देखते हैं। Option A Amsterdam, option B है ब्रुसेल्स, ऑप्शन सी बर्लिन या फिर ऑप्शन डी है पेरिस। तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों, जल्दी बताइए। किसका नाटो का मुख्यालय पूछा, जल्दी बताइए नाटो का जो मुख्यालय कहाँ पर स्थित है। जल्दी से इसका राइट आंसर कमेंट में बताओ। तो दोस्तों इसका राइट आंसर जाता है आपका ऑप्शन बी के साथ में, ब्रुसेल्स। नाटो का जो मुख्यालय है वो ब्रुसेल्स में स्थित है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, आईएईए का मतलब क्या है? किसका? आईएईए का मतलब मतलब फुल फॉर्म पूछा गया है। देखते हैं, option A international atomic energy agency, option B में क्या है international Alice Alice of energy, option C में हमारा इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी अथॉरिटी या फिर ऑप्शन डी है इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एक्ट। तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों, जल्दी बताइए। आईएई का फुल फॉर्म क्या होता है, जल्दी से टिक करके इसका राइट आंसर बताइए। तो दोस्तों इसका राइट आंसर जाता है आपका ऑप्शन ए के साथ में। आईएईए का फुल फॉर्म है international atomic energy energy agency. Option A इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, नॉर्मन बोरलॉग को किस रूप से, किस रूप में जाना जाता है? किसको? नॉर्मन बोरलॉग को किस रूप में जाना जाता है? देखते हैं। ऑप्शन ए कृषि वैज्ञानिक जिन्हें नोबेल शांति पुरस्कार मिला। ऑप्शन बी है कैंसर से संबंध अनुसंधान, संबद्ध अनुसंधान में महत्वपूर्ण योगदान किया। ऑप्शन सी में प्रसिद्ध हास्य, हास्य रसज्ञ और कवि। ऑप्शन डी है हमारा प्रसिद्ध पत्रकार। तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? नॉर्मन बोरलॉग जो है ये किस रूप में जाने जाते हैं? इसका राइट आंसर जल्दी से टिक करें। तो दोस्तों इसका राइट आंसर जाता है आपका ऑप्शन ए के साथ में, कृषि वैज्ञानिक जिन्हें नोबेल नोबेल शांति पुरस्कार मिला। किनको? नॉ-, नॉर्मन बोरलॉग को क्या मिला था? ये कृषि वैज्ञानिक थे और इन्हें नोबेल शांति पुरस्कार मिला था। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, रैंड किस देश की मुद्रा है? रैंड किस देश की मुद्रा दोस्तों? Option A Italy, option B Japan, option C Sudan या फिर ऑप्शन डी में दक्षिण अफ्रीका। तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों, जल्दी बताइए। ये रैंड जो है किस देश की मुद्रा है? तो इसका राइट आंसर जाता है दोस्तों आपका ऑप्शन डी के साथ में दक्षिण अफ्रीका। रैंड जो ये दक्षिण अफ्रीका की मुद्रा का नाम है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक किसी भी पाचक एंजाइम का स्वर्ण नहीं, सॉरी श्रवण नहीं करता? क्या है दोस्तों ये? कौन सा पाचक एंजाइम का श्रवण नहीं करता है इनमें से? वो कौन सा पाचक है जो एंजाइम का श्रवण नहीं करता? देखते हैं। ऑप्शन ए यकृत, ऑप्शन बी लार ग्रंथि, ऑप्शन सी हमारा क्षुद्रांत्र की ग्रंथि, ऑप्शन सी हमारा अग्नाशय। तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों, जल्दी से टिक करिए। तो दोस्तों इसका राइट आंसर जाता है आपका ऑप्शन सी के साथ में, क्षुद्रांत्र की ग्रंथियां। ये क्या है? ये है ऐसा पाचक है जो एंजाइम का श्रवण नहीं करता है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, अग्नि, अग्निशामक के रूप में किस गैस का प्रयोग किया जाता है? सॉरी दोस्तों, ये अग्निशामक नहीं है, अग्नि। हमारा अगला क्वेश्चन है दोस्तों, अगली साम, अग्निशामक के रूप में किस गैस का प्रयोग किया जाता है? किसके रूप में? अग्निशामक के रूप में दोस्तों किस गैस का प्रयोग किया जाता है? देखते हैं। Option A carbon dioxide, option B carbon monoxide, option C है कार्बन सब ऑक्साइड या फिर ऑप्शन डी हमारा सल्फर डाई ऑक्साइड। तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों, जल्दी बताइए। अग्निशामक के रूप में कौन सी गैस का इस्तेमाल किया जाता है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर जाता है आपका ऑप्शन ए के साथ में, अग्निशामक के रूप में हम कार्बन डाइऑक्साइड गैस का प्रयोग करते हैं। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
हमारा अगला क्वेश्चन है, जल के निर्जलीकरण के लिए निम्नलिखित में से किसका व्यापक किसका व्यापक प्रयोग किया जाता है? किसके लिए? जल के निर्जलीकरण के लिए इनमें से किसका व्यापक प्रयोग किया जाता है? देखते हैं। Option A bleaching powder, option B है फिटकरी, ऑप्शन सी बोरेक्स पाउडर या फिर ऑप्शन डी सोडा पाउडर। तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? जल्दी से टिक करिए। जल के निर्जलीकरण के लिए किस पाउडर का इस्तेमाल करते हैं, जल्दी बताओ दोस्तों। इसका राइट आंसर जाता है आपका ऑप्शन ए के साथ में। जल के निर्जलीकरण के लिए निर्जलीकरण के लिए ब्लीचिंग पाउडर का इस्तेमाल किया जाता है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, किस तत्व की कमी से घेंघा रोग होता है? क्या किस तत्व की कमी से घेंघा रोग, घेंघा रोग पूछा गया किसकी कमी से होता है? देखते हैं। Option A nitrogen, option B calcium, option C iodine या फिर ऑप्शन डी हमारा फास्फोरस। तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों, जल्दी बताइए। घेंघा रोग जो वो किसकी कमी से होता है, जल्दी बताओ। तो दोस्तों इसका राइट आंसर जाता है आपका ऑप्शन सी के साथ में, आयोडीन। आयोडीन की कमी से घेंघा रोग मनुष्य में होता है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, एलपीजी सिलेंडर में दाब के अंतर्गत द्रव रूप में मुख्यतः गैसों के किस मिश्रण को भरा जाता है? किसमें? एलपीजी। एलपीजी सिलेंडर में दाब के अंतर्गत द्रव रूप में मुख्यतः कौन सी गैसों को भरा जाता है? देखते हैं। ऑप्शन ए मीथेन और ईथेन, ऑप्शन बी ईथेन और हेक्सेन, ऑप्शन सी प्रोपेन और ब्यूटेन या फिर ऑप्शन डी हेक्सेन और ऑक्टेन। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, जल्दी बताइए दोस्तों। एलपीजी सिलेंडर में से इनमें से किस गैस को भरा जाता है, जल्दी टिक करके बताओ। तो दोस्तों इसका राइट आंसर जाता है आपका ऑप्शन सी के साथ में, प्रोपेन और ब्यूटेन गैस को एलपीजी सिलेंडर में दाब के अंतर्गत द्रव के रूप में मुख्यतः इसको भरा जाता है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, पंचायतों को संवैधानिक दर्जा प्राप्त किया गया है। पंचायतों को संवैधानिक दर्जा किस अनुच्छेद के अंतर्गत प्राप्त किया है? देखते हैं। ऑप्शन ए अनुच्छेद 226 के अंतर्गत, ऑप्शन बी अनुच्छेद 243 के अंतर्गत, ऑप्शन सी अनुच्छेद दो सौ उनतालीस के अंतर्गत या फिर ऑप्शन डी में अनुच्छेद 219 के अंतर्गत। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? पंचायत को संवैधानिक दर्जा किसके द्वारा, किसके अंतर्गत प्राप्त किया गया, जल्दी बताइए दोस्तों। तो दोस्तों इसका राइट आंसर जाता है आपका ऑप्शन बी के साथ में, पंचायतों को संवैधानिक दर्जा अनुच्छेद 243 के अंतर्गत प्राप्त किया गया है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन।
हमारा अगला क्वेश्चन है, किसी न्यायाधीश को एक उच्च न्यायालय से दूसरे में स्थानांतरित करने का अधिकार निम्नलिखित में से किसको होता है? मतलब कि किसी एक न्यायाधीश होता है उसको एक स्थान से दूसरे स्थान पर भेजने का अधिकार किसको है? देखते हैं। ऑप्शन ए भारत के मुख्य न्याय न्यायमूर्ति को, ऑप्शन बी है भारत के राष्ट्रपति को, ऑप्शन सी में भारत के विधि मंत्री को, या फिर ऑप्शन डी केंद्रीय मंत्रिमंडल को। तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों, जल्दी बताइए। तो दोस्तों इसका राइट आंसर जाता है आपका ऑप्शन बी के साथ में, भारत के राष्ट्रपति को। किसी न्यायाधीश को एक स्थान से दूसरे स्थान पर भेजने का अधिकार जो वो किसको होता है, वो भारत के राष्ट्रपति को होता है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। दोस्तों अगर आप हमारे YouTube channel education person पर अभी नए आए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को subscribe करें, वीडियो को लाइक करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे कि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल सके। दोस्तों अगर आप CRPF paramedical staff के ट्रेडमैन के रिटन एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे यूट्यूब चैनल से इस ट्रेडमैन के रिटन एग्जाम की तैयारी अच्छे से कर सकते हैं, क्योंकि आपको हमारे यूट्यूब चैनल पर सीआरपी ट्रेडमैन से रिलेटेड प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर कराए जा रहे हैं, तो आप उन सभी को एक बार ज़रूर ज्वाइन करें, जिससे कि आपके रिटन एग्जाम में बहुत ही हेल्प मिलने वाली है। देखते हैं अगला क्वेश्चन। <clears throat> हमारा अगला क्वेश्चन है, लोकसभा का कोरम कुल सदस्य संख्या का कितना होता है? क्या है दोस्तों ये, लोकसभा का कोरम कुल सदस्य की संख्या का कितना होता है वो देखते हैं। Option A one by three, option B है one by five, option C one by eleven, या फिर ऑप्शन डी में वन बाई टेन एस। तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों, जल्दी से टिक करके बताइए। लोकसभा का कोरम कुल जो है ये सदस्य की संख्या का कितना होता है? तो इसका राइट आंसर जाता है दोस्तों आपका ऑप्शन डी के साथ में वन बाई टेन एस। कितना होता है वो, वन बाई टेन एस होता है। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है, किम्बरले प्रसिद्ध है। किम्बरले क्यों प्रसिद्ध है, देखते हैं। ऑप्शन ए स्वर्ण खनन के लिए, ऑप्शन बी हीरा के खनन के लिए, ऑप्शन सी इस्पात उद्योग के लिए, या फिर ऑप्शन डी ऑटोमोबाइल उद्योग के लिए। तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों, किसका, किम्बरले। किम्बरले जो है ये क्यों प्रसिद्ध है, जल्दी से बताओ, इसका राइट आंसर टिक करके बताइए कमेंट में। तो दोस्तों इसका राइट आंसर जाता है आपका ऑप्शन बी के साथ में, हीरे के खनन के लिए। किम्बरले जो प्रसिद्ध है ये हीरे के खनन के लिए प्रसिद्ध है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन।
हमारा अगला क्वेश्चन है, कौन सा सागर चारों ओर भूमि से घिरा हुआ है? कौन सा सागर है जो चारों ओर से भूमि से घिरा हुआ है? देखते हैं। ऑप्शन ए अरल सागर, ऑप्शन बी लाल सागर, ऑप्शन सी काला सागर या फिर ऑप्शन डी है बेफिन सागर। तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों, जल्दी से बताइए। वो कौन सा सागर है जो चारों ओर से भूमि से घिरा हुआ है? जल्दी से टिक करके बताओ इसका राइट आंसर। तो दोस्तों इसका राइट आंसर जाता है आपका ऑप्शन ए के साथ में, अरल सागर। अरल सागर जो ये चारों तरफ से भूमि से घिरा हुआ है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है राकी। दोस्तों ये रॉकी नहीं है, राकी है ये। राकी पर्वतमाला कौन से महाद्वीप पर स्थित है? कौन सी राकी पर्वतमाला कौन से महाद्वीप पर स्थित है? ऑप्शन ए उत्तरी अमेरिका, ऑप्शन बी दक्षिणी अमेरिका, ऑप्शन सी अफ्रीका या फिर ऑप्शन डी है यूरोप। तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका राइट आंसर जल्दी से टिक करके बताओ। तो दोस्तों इसका राइट आंसर जाता है आपका ऑप्शन ए के साथ में, उत्तरी अमेरिका। राकी पर्वतमाला जो ये हमारे उत्तरी अमेरिका के महाद्वीप पर स्थित है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, सत्रह सौ नवासी में फ्रांस की क्रांति से संबंधित है। तो कौन संबंधित है किससे? सत्रह सौ की, सत्रह सौ नवासी में फ्रांस की जो क्रांति हुई थी उससे कौन संबंधित है? देखते हैं। Option A Boston sorry Boston Tea Party, option B है हमारा fall of Bastille, option C हमारा क्रेमी सॉरी क्रेमलिन या फिर ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों, जल्दी बताइए। सत्रह सौ नवासी में फ्रांस की क्रांति जो हुई थी उससे इनमें से कौन संबंधित है? जल्दी से टिक करो। तो दोस्तों इसका राइट आंसर जाता है आपका ऑप्शन बी के साथ में, फॉल ऑफ ब्रेस्टाइल। ब्रेस्टाइल ये किससे संबंधित है? सत्रह सौ नवासी में फ्रांस की क्रांति से इनका संबंध है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन क्या है हमारा, रंगास्वामी कप का संबंध किस खेल से है? तो दोस्तों जो हमारा रंगास्वामी कप होता है उस खेल का जो संबंध है वो किस खेल से है, जल्दी बताइए। देखते हैं। Option A football, option B cricket, option C hockey या फिर ऑप्शन डी गोल्फ। तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों, जल्दी बताइए। किसका? रंगास्वामी कप ये किस खेल से संबंध रखता है, जल्दी से टिक करो इसका राइट आंसर। तो दोस्तों इसका राइट आंसर जाता है आपका ऑप्शन सी के साथ में, हॉकी। रंगास्वामी कप का संबंध किससे है? तो वो है आपका हॉकी से। Rangaswamy cup hockey, option C इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन।
हमारा अगला क्वेश्चन है, तमाशा किस राज्य का लोकप्रिय नृत्य है? कौन सा? ये है हमारा तमाशा किस राज्य का लोकप्रिय नृत्य है? देखते हैं। Option A Gujarat, option B Maharashtra, option C Uttar Pradesh या फिर ऑप्शन डी है राजस्थान। तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? जल्दी से टिक करो। तमाशा जो है किस राज्य का है, क्या लोकप्रिय नृत्य है? जल्दी से टिक करो इसका राइट आंसर। दोस्तों इसका राइट आंसर जाता है आपका ऑप्शन बी के साथ में, महाराष्ट्र। तमाशा जो लोकप्रिय नृत्य होता है वो महाराष्ट्र का है। तमाशा कहाँ का नृत्य है? ये महाराष्ट्र का लोक नृत्य है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, टेलीविजन संकेत सामान्यतः कुछ दूरी के पश्चात निम्नलिखित में से किसके कारण प्राप्त नहीं हो पाता है? क्या टेलीविजन के जो संकेत हैं वो सामान्यतः कुछ दूरी के पश्चात इनमें से किसके कारण प्राप्त नहीं हो पाते हैं? देखते हैं। ऑप्शन ए पृथ्वी की वक्रता, ऑप्शन बी एंटीना की दुर्बलता, ऑप्शन सी संकेत की दुर्बलता या फिर ऑप्शन डी संकेत का वायु में अवशोषण। तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? जल्दी से टिक करो। तो दोस्तों तो दोस्तों इसका इसका राइट आंसर जाता है आपका ऑप्शन ए के साथ में, पृथ्वी की वक्रता। टेलीविजन सामान्यतः क्या है, कुछ दूरी के पश्चात वो क्या है, किसी कारणवश वो संकेत नहीं पकड़ पाते हैं। किसके कारण? वो है आपके पृथ्वी की वक्रता के कारण। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक 2008 में best of the book award की विजेता के रूप में उल्लेखित हुई थी? क्या है ये? कौन सी पुस्तक 2008 में best of the book award की विजेता के रूप में उल्लेखित किया गया था? वो कौन सी बुक थी दोस्तों? देखते हैं। Option A Disgrace, option B है the Enchantress of Florence, option C में हमारा मिड सॉरी मिडनाइट्स चिल्ड्रन या फिर ऑप्शन डी है the siege of Krishnapur. तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? जल्दी से टिक करो। तो इसका राइट आंसर जाता है दोस्तों आपका ऑप्शन सी के साथ में। 2008 में best of the book award का जो विजेता रहा था वो है हमारा मिडनाइट चिल्ड्रन बुक, जो ये हमारी 2008 में best of the book award के विजेता रही थी। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, भारत में निम्नलिखित में से कौन सा एक राज्य लिग्नाइट कोयले का सर्वाधिक उत्पादक है? तो कौन सा भारत में सबसे ज़्यादा लिग्नाइट कोयले का उत्पादन करने वाला राज्य है? देखते हैं। Option A Maharashtra, option B Gujarat, option C Madhya Pradesh या फिर ऑप्शन डी तमिलनाडु। तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? जल्दी से टिक करो।
तो इसका राइट आंसर जाता है दोस्तों आपका ऑप्शन डी के साथ में। सर्वाधिक लिग्नाइट कोयले का सर्वाधिक लिग्नाइट कोयले का उत्पादन कौन करता है? तो वो है हमारा तमिलनाडु। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। भारत में सबसे ज़्यादा लिग्नाइट कोयले का उत्पादन तमिलनाडु में होता है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, रणथंभौर राष्ट्रीय पार्क कहाँ स्थित है? रणथंभौर राष्ट्रीय पार्क कहाँ पर है दोस्तों? Option A Madhya Pradesh, option B Haryana, option C Rajasthan या फिर ऑप्शन डी में हमारा कर्नाटक। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, जल्दी से टिक करके बताओ। रणथंभौर राष्ट्रीय पार्क, सॉरी राष्ट्रीय पार्क है, राष्ट्रीय अभ्यारण्य नहीं है ये। रणथंभौर राष्ट्रीय पार्क कहाँ पर स्थित है, जल्दी बताओ। तो इसका राइट आंसर जाता है दोस्तों आपका ऑप्शन सी के साथ में, राजस्थान। राष्ट्रीय सॉरी रणथंभौर राष्ट्रीय पार्क जो ये हमारा राजस्थान में स्थित है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी भारत की एक महत्वपूर्ण रबी फसल है? क्या बोला गया इस क्वेश्चन में? भारत की महत्वपूर्ण रबी की फसल पूछी गई है। तो कौन सी है वो? ऑप्शन ए गेहूं, ऑप्शन बी धान, ऑप्शन सी ज्वार या फिर ऑप्शन डी बाजरा। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, जल्दी से टिक करो बात दोस्तों। इसमें भारत की रबी की फसल कौन सी है इनमें से, जल्दी बताओ कमेंट में। तो दोस्तों इसका राइट आंसर जाता है आपका ऑप्शन ए के साथ में, गेहूं। भारत की सबसे महत्वपूर्ण रबी की फसल गेहूं है। ऑप्शन ए में इसका राइट आंसर दिया गया है, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, प्रतिनिधित्व बिना कराधान नहीं नहीं का नारा किस क्रांति का था? क्या है दोस्तों ये? प्रतिनिधित्व बिना कराधान, सॉरी बिना करा बिना कराधान नहीं, इसका नारा किसने दिया था? ये किस क्रांति से था ये नारा? ऑप्शन ए फ्रांस की क्रांति, ऑप्शन बी रूसी क्रांति, ऑप्शन सी चीनी क्रांति या फिर ऑप्शन डी अमेरिकी क्रांति। तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों, जल्दी बताओ। तो दोस्तों इसका राइट आंसर जाता है आपका ऑप्शन डी के साथ में, प्रतिनिधित्व बिना कराधान नहीं, यह नारा किस क्रांति ने दिया था? तो ये अमेरिकी क्रांति ने दिया था। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों अगर आप हमारे YouTube channel education person पर अभी नए आए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को subscribe करें, वीडियो को लाइक करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे कि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल सके। दोस्तों अगर आप CRPF paramedical ट्रेडमैन के किसी भी ट्रेड के रिटन एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे YouTube channel education person से सभी ट्रेड से रिलेटेड रिटन एग्जाम एवं ट्रेड टेस्ट की तैयारी कर सकते हैं। आपको हमारे चैनल पर सभी ट्रेड से रिलेटेड रिटन एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एवं ट्रेड टेस्ट के लिए सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको अवेलेबल करा दिए गए हैं। तो आप हमारे चैनल को एक बार subscribe करके बेल आइकन को जरूर दबा लें, जिससे कि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में।